भारतिय ओलंपिक संग के अध्यक्ष नरिंदर बत्रा ने विश्व तीरंदाजी संग से भारत के तीरंदाजी संग पर से निलंबन हटाने का अनुरोद किया है ताकि विटो क्यों उलंपिक के लिए तैयारी शुरू कर सके, इस बीच पूर्व भारतिय तीरंदाज संजीवा सिंग को लगता है कि फरवरी तक निलंबन हटा लिया जाएगा. WA प्रमुक को लिखे पत्र में, IOA अध्यक्ष ने कहा कि चून की World Body के आप्जवर के तहट स्वतंत्र और निश्पक्ष चुनाव हुए थे, इसलिए 2020 के खेलों के लिए भारतिय तैयारी में मदद करने के लिए निलंबन को हटा देना चाहिए. 1st week of February or mid-February because there are World Cups lined up, there are Asia Cups lined up and Indian archers need to participate under the Indian banner, not the World Archery banner anymore because there is one single election which the World Archery wanted has happened in the presence of the World Archery Observer and all the three National Observers. दिल्ली उच्चन यायाले के आदेश के अनुसार चुनाव हुए थे, चुनाव WA Observer की उपस्थिती में हुए और WA Asia क्षेत्र के उपराश्टरपती अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे जिसके आधार पर विश्व निकाय निलंबन फैसला लेगा.